नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का UnstoppableTRAINS में। तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम जिस टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं वो है कर्फ्यू को लेके। तो दोस्तों आज हम जानेंगे आखिर कर्फ्यू का इतिहास क्या है, कब इसे लागू, पहली बार कब ये शब्द आया था और इसका भारत में क्या रूप है और इसको कैसे लागू किया जाता है। तो आइए शुरू करते हैं अपने इस टॉपिक को। तो दोस्तों जैसा कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, कर्फ्यू शब्द जो है वो एक फ्रेंच शब्द से निकला हुआ शब्द है। तो फ्रेंच शब्द में इसके कुअरफ्यू कहते हैं और इसका जो शाब्दिक अर्थ निकलता है वो है कवर फायर। तो एक मतलब आग को कवर करने के लिए एक तरह से यह धारणा चली आ रही थी। और ये जो इसका जो है, ये कर्फ्यू का जो प्रारंभ था वो वो इंग्लैंड में द विलियम द कंकर द्वारा राजनीतिक दमन के लिए किया गया था। और इसका सोलहवीं सदी से यह धारणा चल रही थी, लेकिन इसका कोई ऐतिहासिक आधार नहीं था और कोई साक्ष्य नहीं बताया जाता है, क्योंकि मतलब कोई ऐसा नहीं था कि कहीं पे इसको लिखा पाया गया है, कुछ ऐसा देखा गया। और फिर मैं आपको आगे बताना चाहूँगा कि मध्यकालीन यूरोप में कर्फ्यू एक प्रकार से नियंत्रण का साधन था और जिसके द्वारा निश्चित समय पर गिरजाघरों में घंटे बजाकर घंटे बजाया जाता था और उस घंटे बजाने के समय पे लोग अपने अपने घरों में आग को बुझा दिया करते थे। वो एक तरह से आदेश हुआ करता था और ये टाइम बंधा हुआ था हर जगह पे, कहीं पे पाँच बजे या कहीं पे आठ बजे इसका काम होता था। तो आपको पता होगा कि ये जैसे मैंने अभी आपको बताया कि ये मध्यकालीन रूप में एक सुरक्षा का साधन हुआ था। तो ऐसा उस समय क्या होता था कि जो बड़े-बड़े भूस्वामी होते थे तो उनको प्रजा कर देती थी। जैसे आपको पता है भू-, भूस्वामियों को उस समय पहले के समय में प्रजा कर देती थी, शासन चलाने के लिए, नियमन, नियमन करने के लिए तमाम तरह का वो कर दिया करते थे। तो प्रजा की सुरक्षा का भार जो होता था वो भूस्वामियों का एक नैतिक दायित्व समझते थे। लेकिन ये बात है कि आखिर इसको सुरक्षा की कैसे जाए, या एक प्रकार में अपने आप उस समय एक पहेली बनी रहती थी कि इसको कैसे, क्योंकि उस समय कोई वैधानिक आधार हुआ नहीं करता था, तो ये एक प्रकार से समस्या बनी होती थी। तो ये कठिनाइयों को सुलझाने के लिए इन्होंने एक तरह से धर्म का आड़ लिया। आपको पता है कि धर्म के आड़ पे सब लोग कैसे कैसे प्रा-, आप प्राचीन काल में क्या-क्या कांड हुआ करते थे, कैसे कैसे लोगों को मैनिपुलेट किया जाता था, तो तमाम चीज़ें आप समझ सकते हैं, इतिहास आप पढ़ के देख सकते हैं। तो वो धर्म की आड़ में इस न्याय व्यवस्था को लागू करते थे। तो क्या होता था कि भूस्वामी जो हैं वो प्रजा की सुरक्षा के लिए एक अंधविश्वास का पूर्ण लाभ उठाया उन्होंने और सुरक्षा व्यवस्था को विशेषकर रात्रि के लिए ही करनी थी, क्योंकि आप सभी को पता है कि रात के टाइम पे सु-, आ, सभी को पता है कि आज के टाइम पे भी रात के टाइम पे सुरक्षा व्यवस्था ज़्यादा ज़रूरत होता है दिन की अपेक्षा में। तो यही चीज़ उस समय भी हुआ करता था। तो रात के समय में सुरक्षा व्यवस्था की ज़्यादा ज़रूरत होती थी और रात में एक पूर्व निर्धारित समय पर गिरजाघरों में घंटे बजने लगते थे और लोग इस घंटे को एक ईश्वरीय आज्ञा समझते थे। उन्हें सोचते थे कि ईश्वर की एक आज्ञा है जो घंटा, और इस आपको मैंने पहले ही बताया था कि धर्म का आधार लेते थे, तो इसकी जो अवहेलना होती थी, मतलब इसको कोई इग्नोर नहीं कर पाता था। और इसको इग्नोर ना करने और इग्नोर करने पर सोचते थे कि ये एक तरह से पाप होगा, ईश्वर की आज्ञा का ना मानना। और फिर एक निर्धारित समय से बहुत पहले ही लोग अपने घरों में वापस लौट जाते थे और घंटा बजने के प्रारंभ पर वो वहाँ के आग को बुझा देते थे। तो ये आपको पता है क्योंकि उधर साइड यूरोप साइड मैक्सिमम आपके ठंडे होते थे, तो लोग वहाँ पे आग मैक्सिमम जलाए रहते थे। तो ऐसा इसलिए होता था कि कहीं लोग आग जला के भूल ना जाए और एक तरह से वो कहीं दुर्घटना का कारण ना हो। तो जैसा कि आपको इस फोटो में दिख रहा होगा कि कई होते थे कि वो जा जा के लोगों को बताते थे कि अब ये हो गया, अब अपने घर का आग बंद कर लीजिए और उसको बुझा दीजिए। तो अब इस फोटो में आप देख पा रहे होंगे। अब मैं आपको बताता हूँ थोड़ा सा इसको इम्प्लीमेंट पहली बार कब किया गया था। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये वर्ल्ड वॉर फर्स्ट टाइम में पहली बार इसको उस समय संसाधन को बचाने के लिए वर्ल्ड वॉर 1918 के टाइम पे इस कर्फ्यू शब्द को पहली बार इम्प्लीमेंट किया गया था। तो दोस्तों अब आइए अब समझते हैं कि भारत के परिदृश्य में कर्फ्यू शब्द का क्या महत्व और कैसे लागू किया जाता है। तो दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पे पढ़ रहे होंगे कि कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर यानी CrPC की धारा 144 के तहत जिले के बड़े अधिकारी जैसे डीएम हो गए, एसडीएम हो गए, एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट हो गए, यह उनको यह अधिकार मिलता है और ये कानून व्यवस्था के बिगड़ने पर राज्य सरकार को एक ज्ञापन देते हैं, मतलब एक आदेश देते हैं कि हम अपने एरिया में धारा 144 यानी कर्फ्यू लगाना चाहते हैं। और इस कर्फ्यू लग जाने के बाद जब वहाँ से इनको आदेश मिल जाता है और ये जब ये इम्प्लीमेंट कर देते हैं तो इसके बाद आपको पता होगा कि इसमें चार या चार से ज़्यादा लोग एक स्थान पर एकत्र होने की इजाज़त नहीं होती और वो ना कोई किसी प्रकार का वहाँ उस स्थान पे प्रदर्शन कर सकते हैं। और मैं आपको बताऊंगा कि 144 का जो प्रयोग होता है उसका मतलब कानून को, सुरक्षा व्यवस्था को बनाए रखना, कानून का इम्प्लीमेंट करने के लिए इस कानून का प्रयोग किया जाता है। और ये कानून जो है, ये कानून राज्य सरकार और वहाँ की स्थानीय पुलिस को एक प्रकार का विशेषाधिकार दे देती है। और जैसे लोगों की सुरक्षा हो गया, कानून व्यवस्था हो गया, संभावित खतरे हो गए, तो ये तमाम तरह का लोगों को हवाला दिया जाता है एक तरह से कि ये आपके लिए सुरक्षा व्यवस्था को बनाए रखने के लिए, ताकि किसी प्रकार का कोई असामाजिक तत्व ना बाहर आ सके और वो किसी प्रकार का लोगों के लिए खतरा ना बन सके और आगजनी या आंदोलन या विद्रोह या हिंसा कुछ भी ना की जा सके, उसके बचाव के लिए कार्य किया जाता है। तो फिर मैं होगा कि कई प्रकार आप देखेंगे कि कहीं-कहीं ये और भी ज़्यादा कठोर रूप से लागू की जाती है। तो आप देखेंगे कि धारा 144 जो है वो कहीं-कहीं पे इतने कठोर रूप से लागू की जाती है कि वहाँ का जो फ़ोन नेटवर्क होता है, केबल सर्विस होता है और जो इंटरनेट होता है वो सबको कुछ समय के लिए सस्पेंड कर दिया जाता है। आप उस समय उस चीज़ को नहीं यूज़ कर सकते हैं उस समय सेवाओं को। तो आप आप पूरे इस प्रोसीजर को आप देख के समझ सकते होंगे कि ये जो 144 है इसका कितना महत्व और इसका, और बताया जाता है कि कई कभी-कभी इस धारा 144 का गलत उपयोग भी किया जाता है, क्योंकि आपको मैंने बताया है कि इसमें राज्य सरकार और वहाँ की जो पुलिस होती है उसको एक विशेष अधिकार मिल जाता है, उनके पास पावर आ जाती है, तो कहीं-कहीं पर इसका गलत प्रयोग भी किया जाता है। तो आशा करता हूँ आपको दोस्तों कर्फ्यू और एक सौ चौ धारा एक सौ चौवालीस के बारे में काफ़ी कुछ समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। और इसी नोट के साथ मैं अपने वीडियो को समाप्त करता हूँ। जय हिंद।